अरे मेडम जड़ा रुकिये जी हाँ बोलो ये क्या मेडम पहले आप जब आती थी तो मुझे हमेशा शोर पे देती थी और अब ये सिर्फ दस रुपे तब मैं कवारी छी फिर आप पचास रुपे देने लगी क्योंकि तब मेरी शादी हो गई थी और उसके बाद पच्चीस रुपे क्योंकि तब मेरा एक बच्चा हो गया था और अब शिर्फ ये दस रुपे क्योंकि अब मेरे दो बच्चे हैं तब ही तो तुम्हें दस रुपे दे रही हूं वा मेडम जी वा मज़ा आगया बात सुनके इसका मतलब आपके पूरे प्रिवार का खर्चा तो मेरे पेशो से चल रहा था क्या आप फिर से कहना चलो छोड़ो मेडम जी रहने दो मैं तो सूबह से बूखा बेठा हूं आपका गर्तों सामने ही है मुझे दो रोटी लाके दो बगवान आपका बला करेगा देखो अभी तो मैं बजार जा रही हूं बाद में आकर ले जाना कोई बात नहीं मेडम आप मेरा नंबर ले जाओ और मुझे मिस कॉल कर देना मैं आकर ले जाओंगा मिस कॉल की क्या जरूरत है जब रोटी बन जाएगी न तो मैं तुम्हें दो रोटी वटसब कर दूंगी तुम डाउनलोड करके खा ले न ए बगवान क्या जमाना आगे है रोटी यां भी कब से वटसब होने लगी तब से वटसब होने लगी जब से विखारी फोन रखने लगे मेडम जी वटसब पर सादियां भी हो जाती है क्या हाँ शादियां हो जाती है तो मेडम जी प्लीज मेरी करवा दो ना पर किस से अरे आपकी बेहन से और किस से अरे समने